आदमी बड़ा हो या छोटा कोई फरक नहीं बढ़ता बस उसकी कहानी बड़े होनी ठाई है नीरे विकॉज में आपके हाथ 91 पुलीसमेन और 1500 निर्दोर सिविलिस के खुन से रंगे जब कोट मुझे आपको इंटेरो किट करने का चार्ज देगा तब देखेंगे कि क्या जादे इंपॉर्टन है 248 मौत ये आपका इन ना बोलने का दिखा कितना रंटाइम होगा इस फिल्म का क्या मेकर्स ने रखी ओडियंस के लिए फ्री स्क्रीनिंग अब पूरी तरह से तयार है ओडियंस को एक आर्टिस की दास्तान सुनाने के लिए दोस्तों आप इस फिल्म को लेकर एक बहुत बड़ी खबर रिवील हो चुकी है आपको ये सुनकर काफी खुशी होगी कि इस फिल्म को CBFC से A Certificate मिल चुका है और साथे फिल्म का रन टाइम भी तैय हो चुका है फिल्म का रन टाइम होगा दो खंटे 15 मिनट 21 सकेंड और ये खुशकबरी दी है इंडिन फिल्म ट्रिटिक तरनादर्श ने अपने ट्विटर हैंडल पर इसके साथ ही एक और खुशकबरी ये है कि फिल्म के मेकर्स ने 20 सेप्टेंबर को ओडिन्स के लिए फ्री स्ट्रीनिंग रखी है जिसे 15 मिनट के अंदर ओडिन्स का काफी अच्छा रस्पॉंस मिल चुका है दोस्तों इस रिस्पॉंस से तो यही लग रहा है कि ओडिन्स इस फिल्म को लेकर काफी एक्साइटेड है और हो भी क्यों ना ये कोई मामुली कहानी तो बिल्कुल नहीं है डिरेक्टर आर बलकी ने एक आर्टिस्ट की जिन्दगी की दास्ता सुनाने के तयार की है आपको बता दे कि ये फिल्म सिनिमा लेजिट गुरुदर्द की लाइफ से इंस्पाइड है मतब जिस तरह से गुरुदर्द जी को रॉंग क्रिकेसिजम की वज़ा से काफी परिशानी झेलनी बड़ी उसी तरह के दर्द को इस फिल्म में दिखाया जाएगा उन्हें उनके फिल्म कागस के फूल को लेकर लोगों के क्रिकेसिजम को फ्लीज करना पड़ा और बाद में उनहीं लोगों उने इस फिल्म को और उनके काम को एप्रिशेट भी किया पर जिस वक्त उनका साथ देने की जरुवत थी वहाँ पर उन्हें टागिट बनाए गया तो फिल्म में हमें वही ड्रामा, थ्रिलर, सस्पेंस और क्रिटिसिजम से भरी कहानी सुनने को मिलेगी दोस्तों, होप प्रोडक्शन के साथ हाथ मिलाकर डिरेक्टर और राइटर आरवल्की ने काफी तगड़ी कास्ट को साइन किया है इस फिल्म में नजर आएंगे बॉल्वोड के माचो मैन सनी देवल, शार्मिंग एक्टर दुलकर सल्मान, एक्टरस पूजा भट और श्रिया धन्वंत्रे सनी देवल बने है क्राइम ब्रांच के हैड और पूजा भट बनी है क्रिमिनल साइकलोजिस्ट हलाकि दुलकर और श्रिया के किरदार को लेकर कोई जानकारी रिवील नहीं की गई है पर ऐसा लग रहा है कि दुलकर एक रिवेंजफुल क्यरेक्टर प्ले करने वाले है क्योंकि फिल्म के एक पोस्टर से यही थाबित हो रहा है कि दुलकर एक आर्टिस्ट का बद्दा लेने वाले हैं क्योंकि उनकी आखों में वही गुस्सा नजर आ रहा है व्यासे हमारे सनी पाजी ने आर बल्की के साथ काम करने का अपना एक्सपीरियन्स आज़ा किया उन्होंने कहा कि मैं पहली बार आर्बल की सर के साथ काम कर रहा हूं पर मुझे काफी मज़ा आया उनका वीजन काफी क्लियर है और उसी वीजन की वज़र से हम शूट 45 दिनों में यह पूरा कर पाए दोस्तों ऐसे फिल्म का टीजर तो गुरु दजी के 97 बर्ट एडवर्सरी पर रिलीज किया गया था आपको बता दे कि यह फिल्म रिलीज होगी 23 सब्टेंबर 2022 को तो बस तयार हो जाए चम जमाती दुनिया में आर्टिस्ट का क्या हाल होता है यह जानने के लिए चलिए इ अपनी राय हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताए और इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलती हूँ आप से इन नेक्स्ट वीडियो में तब तक करें बने रहें बॉलिग्राइज स्टूडियोस पर नमस्कार